Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज एक बहुत ही सुंदर flowering plant के बारे में बात करेंगे। shrimp plant, lollipop plant, इसके बारे में बात करेंगे। कैसे उनकी केयर करनी है, कैसे ग्रो हो जाता है ये plant, complete care tips share करेंगे। उससे पहले ये जीनिया के फ्लावर्स देखिए कितने सुंदर डार्क पिंक कलर में आए हैं। गुलदस्ते जैसा ये फ्लावर plant लग रहा है। हर ब्रांच पे से फ्लावर आए हैं। तो वीडियो देखने के बाद एक लाइक ज़रूर करें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें। तो चलिए आपको shrimp lollipop का plant दिखाते हैं, उसके फ्लावर दिखाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, <laughs> तो चलिए देखिए कितने सुंदर ये shrimp lollipop या श्री गणेश के फ्लावर्स लग रहे हैं। इसके दो तीन नाम हमें पता है और हमारे इधर यही नाम से इसे पहचाना जाता है। बहुत ही सुंदर ये रेड कलर के फ्लावर है और बहुत सुंदर इसके फ्लावर लगते हैं। इसके फ्लावर एक बार खिल जाते हैं तो बहुत दिनों तक ये फ्लावर्स चलते हैं, टिके रहते हैं, जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। तो एक महीने से हमारे गार्डन में ये बहुत अच्छे से खिल रहे हैं। तो सभी जितने भी प्लांट्स है, बहुत सारा कलेक्शन है, तो सभी प्लांट्स को बहुत सारे फ्लावर्स आए हैं, पूरे plant फ्लावर्स से भर गए हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड्स पानी की। इसे पानी डेली ही चाहिए, तो एक दिन भी पानी नहीं दिया तो ये मुरझा जाता है। तो हमेशा कोशिश करिए इसकी मिट्टी में नमी रखें तो ये plant खुश रहता है, अच्छा रहता है। तो पानी हमेशा दीजिए आप। विंटर में एक आध दिन नहीं पानी दिया तो चलेगा, डिपेंड करता है टेम्परेचर कितना है विंटर में, ज़्यादा है कम है, वो हिसाब से आपको पानी देना पड़ेगा। लेकिन आप डेली ही पानी देंगे तो ये plant को कुछ नहीं होता है, अच्छे से चलता है। पानी अच्छे से देंगे तो ये plant बहुत खुश रहता है। और ये plant को ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। साल में आप दो तीन बार इसे खाद दे दो, कोई भी खाद दे दो, लिक्विड मैन्योर दे दो तो ये चलेगा, खुश रहता है। आपके पास जो भी कंपोस्ट पड़ा है वो दे सकते हो, बर्मी कंपोस्ट हो, किचन वेस्ट कंपोस्ट हो, या पत्तियों की खाद हो, या काउडन कंपोस्ट हो, तो इसमें से कोई भी आपके पास हो तो दे सकते हो। सूखी पत्तियां भी डाल देंगे ना आप तो इसे पर्याप्त है, अच्छे से flowering करता है। हम सूखी पत्तियां ही इसमें भर देते हैं पॉट में, उससे ज़्यादा हम कुछ नहीं देते हैं। तो भी देखिए कितने अच्छे से flowering कर रहा है ये। अभी नेक्स्ट है कि इसे sunlight कैसी चाहिए। ये ब्राइट लाइट में चलने वाला plant है, इसे ज़्यादा sunlight की ज़रूरत नहीं रहती है। तो आप हमेशा ऐसी जगह रखिए, मॉर्निंग के एक दो घंटे की sunlight मिले तो ठीक, ना मिले तो भी ठीक है, तो अच्छे से ये flowering भी करेगा। तो हमेशा आप छायादार जगह में रखिए, ब्राइट लाइट में रखिए।
ये plant को कोई भी ऐसी स्पेशल मिट्टी नहीं चाहिए तो इसकी मिट्टी आप, आपके पास जैसी भी हो गार्डन सॉइल वो ले सकते हो, स्पेशल मिट्टी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो जो मिट्टी आपके पास है उसमें आप ग्रो कर सकते हो और ये plant कटिंग से आसानी से ग्रो हो सकता है। ये सभी हमारे plant चिकनी मिट्टी में ही हमने लगाए हैं। लगाए क्या, कुछ कटिंग इसकी ब्रांचेस लगी लगी हो जाती है तो हमेशा हम कट कर देते हैं। तो कट की हुई ब्रांच जो रहती है, ऐसी क्यारियाँ है हमारे, और ये चीकू के plant की क्यारियाँ है, उसमें सूखी टहनियाँ ही डाल दी थी तो वो टहनियों को पानी मिल गया। ये चीकू के plant को पानी देते थे तो वही इसमें ग्रो हो गया और देखिए कितना घना हो गया। चार पांच ब्रांच हमने इसमें डाली थी और आज देखिए पूरा बुशी बन गया है। तो इसकी टहनी कहीं पे भी कटिंग एक आधी फेंक दो और उसे पानी मिल गया तो यह अपने आप उगाता है, ग्रो हो जाता है। इतना हार्डी ये plant है तो इसकी कटिंग आसानी से लग जाती है। जब भी आप कटिंग लगाए तो बस एकदम छायादार जगह में रखिए, जब तक ये कटिंग ग्रो नहीं होती तब तक। और कोई भी पॉट साइज़ में इसमें आप लगाइए, छोटे पॉट में भी लगता है ये plant, बड़े पॉट में भी लगता है। तो पॉट साइज़ की भी ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है कि बड़ा नहीं देना चाहिए या छोटा नहीं देना चाहिए, छोटे इसमें भी चलता है, बड़े इसमें भी चलता है, जैसे जिसमें भी आप लगाओ अच्छे से ये ग्रो हो जाता है plant. और आज तक हमने कोई भी कीड़ों का अटैक इसमें देखा नहीं है। बहुत कम कीड़ों का अटैक होता है, होता ही नहीं है, हमने नहीं देखा है। तो पंद्रह दिन में नीम ऑयल का वैसे स्प्रे करते हैं और नॉर्मल पानी का भी स्प्रे हम करते रहते हैं, इसे वॉश करते ही रहते हैं plant को। नहीं लाते हैं तो धूल मिट्टी भी नहीं बैठती है इस पर, तो ये plant फ्रेश और अच्छा लगता है और कीड़ों का अटैक भी नहीं होता है। तो हमेशा आपके plant को कोई प्रॉब्लम है, कुछ प्रॉब्लम आता है तो नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करें या पानी से भी वॉश कर सकते हो एक दो दिन के बाद, तो ये अच्छा रहता है। इस तरह से sunlight और water, मिट्टी, कंपोस्ट का ख्याल रखो तो बहुत अच्छे से ये plant लगता है, इसके फ्लावर लगते हैं और हमेशा गार्डन में फ्लावर्स बने रहते हैं। और रेड कलर के फ्लावर्स और ग्रीन कलर का plant, इसका कॉम्बिनेशन बहुत सुंदर लगता है और बिना केयर के ये फ्लावर्स खिलते हैं, plant अच्छे से चलते हैं। तो ये plant को ज़रूर आप ग्रो करिए आपके गार्डन में। आपने अगर नहीं लगाए होंगे तो और ज़्यादा महंगा भी ये plant नहीं आता है, पचास साठ रुपये में ये plant मिलता है। साल भर इसकी कभी भी आप कटिंग लगा सकते हो और ये बहुत आसानी से कटिंग इसकी लग जाती है, तैयार हो जाती है और आपके गार्डन में फ्री के प्लांट्स तैयार हो जाएंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, ओके बाय।